हाय गाइस आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो सबसे पहले बॉइल्ड पोटैटोज़ लिए हैं मैंने एंड उनको एक बाउल में बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है हाथों से। एंड उसके बाद आपको लेना है पोहा। पोहा डालने से पहले मैंने वो मतलब थर्टी मिनट्स के अराउंड उसको वाटर में सोक करके रखा था। देन आपको खूब सारी वेजेस लेनी है। Corn capsicum and onion and then इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। एंड स्पाइसेस डाल देना। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने बहुत सारी स्पाइसेस डाली हैं। अब आपको कॉर्नफ्लावर लेना है। कॉर्नफ्लावर लेने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना उसके अंदर ही। Then Amul cheese Amul cheese को लेना एंड जो हमने बनाया है मिक्स उसके साथ उसको मिक्स कर देना एंड बहुत अच्छे से मिक्स करना ताकि चीज़ का फ्लेवर बहुत अच्छे से आए। एंड अब आपको कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा लेना है। ये मैंने टू कप कॉर्नफ्लावर लिया था एंड इसके अंदर भी बहुत थोड़ी थोड़ी स्पाइसेस डाल के वाटर में इसका बैटर बनाना है। देन आपको जो हमने मिक्स बनाया है उसके अंदर इसको डिप करके पोहा के अंदर फिर वापस डिप करना है एंड देन इसको फ्राई कर देना है। ये बहुत अमेजिंग बनेगा and do let me know if you like the recipe and like कर दो शेयर कर दो सब्सक्राइब कर दो, सब कुछ कर दो। Bye bye.